Hello Friends, Welcome to Best English Classes, मैं हूँ प्रतीक तमर और आज हम पढ़ रहे हैं दिलीप चितरे का लिखा The Felling of the Bannion Tree दोस्तों Bannion का मतलब होता है बर्गद, बर्गद का पीड ये पोयम उस समय लिखी गई जब उनके परिवार के इतिहास में एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया गया उनके पापा के द्वारा के जो पहाड़ी पे पुराने मकान हैं उनको गिरा दिया जाए और एक बहुत ही बड़ा सा पेड़ था उसे काट दिया जाए जो वहाँ पे कई सदियों से था लगबग दो सदी पुराना वो मकान था ये एक ओटो बायोग्राफिकल पोयम है और ये उस समय की बात चल रही है जब वो अपरूटिड हो गए थे बड़ोदा से और अब वो एक नए शहर बॉंबे रहने गए थी जो आज मॉडन जमाने में मुंबई की नाम से जाना जाता है यहाँ पे एक तरीके से ये जो बरगत का पेड़ है ये मैटाफर है उसकी खुद की जिन्दगी का कि जैसे वो खुद दिली चितरे उखड गए अपनी एक बुनियाद से और एक शहर से दूसरी शहर चले गए तो ये एक तरीके से पेट्रियाकल वर्सेज मेट्रियाकल थीम है यहाँ पे पित्र सत्ता को दिखाया गया है कि उनके फादर जो है वो रिप्रेजेंट कर रहे है मस्कुलिनिटी को, डॉमिनेंसी को, फॉर्वार्ड लुकिंग को और डिस्ट्रक्टिव नीचर को यह बुक सबसे पहले, यह जो पोयम है, यह पब्लिश हुई थी उनकी बुक में ट्रावलिंग इन अ केज, 1980 में और उसके बाद बहुत सारे स्कूल्स और कॉलेजिस के सिलिबस का हिस्सा है यह उस समय यह छोटे थे और इन्होंने इसका एक्स्पिरियंस देखा इमेजरी बहुत ही क्लियर है, हमें बहुत ही क्लियर दिख रहा है कि उनके साथ क्या हुआ है मेरे पापा ने कहा किराइदारों से कि आप छोड़के चले जाओ उन घरों को जो हमारे घर के आस पास थे पहाड़ी पर एक के बाद एक उन्स स्ट्रक्चर्स को तोड़ दिया गया Only our house remained, सिर्फ हमारा घर बचा And the trees, और वो पेड Trees are sacred, my grandmother used to say पेड पवित्र हैं, मेरी दादी कहा करती थी Felling them is a crime उन्हें काटना एक अपनाद है But he massacred them all Massacred का मतलब होता है नर सहार, काट डालना, मार डालना पर उन्होंने किया, किसने किया? इनके पापा ने The shioga, the adember, the neem were all cut down सभी बेड़ों को काट दिया गया But the huge banyan trees stood like a problem पर एक बड़ा सा बर्गत का पेड वहाँ पे एक परिशानी की तरह ने खड़ा दिख रहा था Whose roots lay deeper than all our lives जिसकी जड़ें हमारी जिंदगी से भी जादा गहरी थी My father ordered it to be removed पापा ने आदेश दिया कि इसे हटाया जाए The banyan tree was three times as tall as a house हमारी घर से तीन गुना जादा बड़ा था Its trunk had a circumference of 55, 50 feet 50 feet की उसकी परिधी थी उसके तने की Its scraggy aerial roots Scraggy मतलब Durbal Sea और Marivy Sea Hawaii जड़ें Fell to the ground Ground तका रही थी उन्हें काट दिया गया From 30 feet or more So first they cut the branches Sawing them off for 7 days So first they cut the branches So first they cut the branches Sawing them off for 7 days And the heap was huge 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 Insects and birds began to leave the tree Kidday और चिडिया ने शुरू कर दिया था पेड को छोड़ना And then they came to its massive trunk फिर वो उसके बड़े से तने पर आये उसके मुख्य तने पर Fifty men with axes Chopped and chopped Pचास लोग कुलहाडियों के साथ उसे काट डाला काट डाला The great tree revealed its rings of 200 years जब आप पेड को काटते हैं तो उसका तना कटने के बाद उसमें हमें अंदर rings दिखती हैं जिने हम annular rings कहते हैं क्योंकि वो साल में एक बनती है किसी भी पेड को काटने के बाद उसकी rings को गिन कर आप बता सकते हैं कि वो साल कितना पुराना है तो उसमें 200 साल की rings थी हमने देखा डरते हुए और अश्यरे के साथ इस स्लोटर को स्लोटर हम लोग जैसे कसाई जानवर को मार देता है इस तरीके से स्लोटरिंग करना एक प्राचीन माइथोलोजी ने यानि पुरानी कथा ने हमें बताया उसकी उम्र के बारे में जल्दी ही उसके बाद हम बरोदा छोड़के चले गए जहां पर पेड नहीं है सिवाए उसके जो किसी के सपनों में उगते हैं और दिखते हैं और उसकी हवाई जड़ें धूंड रही हैं जमीन को टच करने के लिए सो यह पोयम थी जहांपर कि हम देख रहे हैं फैमिली रूट्स कट गई है बड़ा एक ड्रास्टिक एक्शन लिया उसके पापा ने अपनी पुष्टैनी जमीन के उपर से उन पेड़ों को तोड़ना काटना आई होप ही आपको समझ में आ गया होगा यदि चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करें बैल बटन पे हिट करें ताकि regular notification आपको मिल सकें All the best for your exams, don't forget to like, share and subscribe